हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं APEX GYAN चैनल। तो आज के इस video में हम आपको CARTRIDGE REPLACEMENT करना सिखाएंगे कि कार्ट्रिज कैसे रिप्लेसमेंट करनी है और इसमें क्या क्या सावधानी रख। तो CARTRIDGE REPLACEMENT करते वक्त आपको कुछ बारीकी जानकारी दूंगा मैं, जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए। वैसे मेरे ऑलरेडी कार्ट्रिज एक डैमेज हो चुकी है, मैंने उसको पूरी तरीके से चेक कर लिया, कार्ट्रिज नोजल अच्छी तरीके से चेक करने के बाद भी कार्ट्रिज में कोई सुधार नहीं हुआ और ये ब्लिंक कर रही है, जो देख सकते हो आप। ये रंगीन कार्ट्रिज की ब्लिंकिंग लाइट है और ये ब्लिंकिंग मेन कारण ये है, मैंने ब्लिंकिंग संबंधी वीडियो बना रखा है, ये क्यों करती है इसके अधिक जानकारी के लिए भी मैंने एक पार्ट वीडियो बना रखा है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। और अभी फिलहाल मेरी ये जो रंगीन कार्ट्रिज है ये ब्लिंक कर रही है और जो ब्लैक एंड व्हाइट है वो ब्लिंकिंग नहीं कर रही है, यानी इसका मतलब यह है ये ब्लैक एंड व्हाइट सही है मेरी कार्ट्रिज और रंगीन है जो खराब हो चुकी है। तो आइए तो हम शुरू करते हैं किस तरीके से हम इस कार्ट्रिज को निकाल कर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रिंटर को ऑफ कर लेना है। तो प्रिंटर ऑफ कर देंगे हम। प्रिंटर ऑफ हो चुका है। अब हम इस नीचे जाएंगे, इस डोर को खोलेंगे, एंट्रेंस डोर को खोलने के बाद आपकी जो कार्ट्रिज है वो स्लॉट अंदर की तरफ रहता है, इसको हम हाथ से भी खींच सकते हैं और लाइट के माध्यम से चालू करके भी खींच सकते हैं। लेकिन मैं प्रत्येक काम ऑफ प्रिंटर में ही करता हूं क्योंकि डैमेज होने का खतरा रहता है। इसलिए मैं भी आपको सलाह दूंगा कि प्रिंटर का तार वगैरह यानी बिजली कनेक्शन से हटाकर ही इसमें कार्ट्रिज हटाए और लगाए, ठीक है। तो मैं कार्ट्रिज को निकाल लेता हूँ। ये कार्ट्रिज निकल चुकी है हमारी। ये कार्ट्रिज बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि अधिकतर हम ऐसे पकड़ लेते हैं तो इसके नोजल निप्स और ये ख़राब हो जाती है, ये ब्लॉक हो जाते हैं, एयर ब्लॉक, कई कारण। तो हमने अमेजन से ये मंगाई थी कार्ट्रिज, और ये कार्ट्रिज पे कुछ कमीशन चल रहा था तो मुझे ये लगभग साढ़े आठ सौ के समथिंग पड़ी है। वैसे इसकी फ़िलहाल रेट साढ़े नौ सौ है, नौ सौ तीस के लगभग थी, लेकिन सत्ताईस परसेंट या कुछ ऑफ हो गया था, इसलिए मैंने साढ़े आठ सौ की इसे
अमेजन से ख़रीदा है। और आप भी अगर इसको ख़रीदना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप जाके इसको ख़रीद सकते हो।
इसे ओपन करके देखते हैं कैसी है।
ये फाइनली आठ सौ सैंतीस का बिल प्राप्त। ये ओरिजिनल ओरिजिनल लोगो है, आप देख सकते हैं एचपी एचपी का ओरिजिनल लोगो और कार्ट्रिज ये ओरिजिनल है ट्राई कलर आठ सौ तीन, जो एचपी इक्कीस इकतीस मॉडल में हम यूज कर रहे हैं। तो ये बात ध्यान में रखें और डुप्लीकेट कार्ट्रिज का यूज ना करें। डुप्लीकेट कार्ट्रिज में आपके वर्क करने का कोई चांस नहीं है, कर भी सकती है या नहीं भी करे। ये लो, तो इसको हम खोल लेते हैं। एचपी आठ सौ तीन कार्ट्रिज को हमेशा यूँ ना पकड़े, क्योंकि अभी तो इसके स्टिकर लगा हुआ है इसलिए मैं अभी पकड़ लेता हूँ। ऐसी ही मुद्रा में पकड़े कार्ट्रिज को। और ये देखिए आठ सौ तीन मॉडल है ट्राई कलर। और ये जो मॉडल है ये किस तारीख तक है ये देख सकते हो आप, ये तारीख दे रखी है इसमें नौ ग्यारह दो हज़ार बीस तक वैलिड है ये। और इसके नंबर है। यदि ये शॉर्ट वगैरह हो जाती है एक साल से पहले तो वारंटी रहती है इसकी, आप इस वारंटी में इसको भेज सकते हो, रिप्लेसमेंट हो जाएगी ये और न्यू कार्ट्रिज आपको मिल जाएगी। क्योंकि मैं ऑलरेडी भेज चुका हूँ, मेरी एक कार्ट्रिज नई कार्ट्रिज मंगाई थी वो शॉर्ट आई थी, इसलिए मैंने दोबारा उसको भेज दिया था। तो यदि आपकी भी शॉर्ट आती है तो आप कंपनी केयर से कॉन्टैक्ट नंबर लेके और इसको रिप्लेसमेंट कर सकते हो। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं अपने प्रिंटर में। तो इंस्टॉल करने से पहले आपको ये ध्यान में रखना है, ये जो स्टिकर है इसको हटा लेना है। ये स्टिकर के नीचे आप देख सकते हो ये नो ये निप है, ये निप आपके प्रिंटर में भी है। इसको आप देख के और साफ कर लेना अगर प्रिंटर में है तो आपके पहले से, और इसको हटा लेंगे। लेकिन हटाने से पहले मैं एक काम करूँगा प्रिंटर में जो आपको बताना चाहूँगा। तो चलिए प्रिंटर में देखते हैं। तो ये है कार्ट्रिज के, आपने ये देखा होगा, ये दिख रहे हैं आपको पीले कलर में डॉट डॉट से ये निप होते हैं, इसी से आपकी कार्ट्रिज कनेक्ट होती है और इसी के कारण आपकी डैमेज होती है कार्ट्रिज। तो इसलिए आप ध्यानपूर्वक इसमें लगाएं। अगर आप में इसमें थोड़ी भी कमी रह गई तो आपकी कार्ट्रिज शॉर्ट हो सकती है, क्योंकि जो इसकी कार्ट्रिज की निप होती है वो थोड़ा थोड़ा सा भी टच सही तरीके से नहीं होती है तो ये डैमेज होने का खतरा रहता है। तो इसलिए इसको सही तरीके से कनेक्ट करें और ऑफ कनेक्शन होना चाहिए आपका, बिजली कनेक्शन नहीं होना चाहिए। यदि बिजली कनेक्शन होगा और अदरवाइज इधर उधर लग जाती है तो फिर ये डैमेज होने का खतरा रहता है, ठीक है। और इसको ऐसी मुद्रा में नहीं पकड़ना है आपको, ठीक है, इस पर don't touch finger, इस पर टच नहीं करना आपको, ठीक है। और इससे पहले आप लगाने से पहले इसको न्यू कार्ट्रिज को इंस्टॉल करने से पहले आप इसको थोड़ा साफ कर ले, क्योंकि ये काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने यूज नहीं की थी, इसलिए मुझे डर है कि क्या न्यू कार्ट्रिज डैमेज ना हो जाए, इसलिए मैं इसे साफ़ कर रहा हूँ। ठीक है, मैंने साफ़ कर ली, जो भी इसकी डस्ट वगैरह हो निकल जाएगी। अब मैं इसका स्टिकर बैनर हटा देता हूँ। हटाने के बाद आप इसको ऐसी मुद्रा में पकड़ के और लगा दे। प्रिंटर ऑफ होना चाहिए आपका, प्रिंटर ऑफ है मेरा, ठीक है। एक्सेस डोर बंद कर देना आपको, और फिर आप अपना प्लग लगाएंगे, प्रिंटर का चालू करेंगे हम, प्रिंटर ऑन करेंगे। ऑन कर लिया। अब आप देख सकते हो इसमें थोड़ी देर बाद में हमें पता चल जाएगा ब्लिंक कर रही है नहीं कर रही है, क्योंकि मेरी कार्ट्रिज खराब थी इसलिए ब्लिंकिंग हो रही थी लाइट। अब देखते हैं कि ये ब्लिंक होता है या नहीं होता है, या देखते हैं। ये साइलेंट होने का वेट करेंगे जब तक ये प्रॉपर साइलेंट नहीं हो जाता प्रिंटर। अब ये मेरे को कार्ट्रिज मैसेज का एक सैंपल निकाल के देगा। इस सैंपल को मुझे देखना है। न्यू कार्ट्रिज इंस्टॉल करोगे सैंपल निकलेगा, इससे घबराए नहीं। इसको चेक करती है कि कार्ट्रिज ये प्रिंटर दोनों एक से डोर में पता चलता है आपको कि कलर कौन कौन से वर्क कर रहे हैं कौन से नहीं कर रहे हैं। इसी के बाद आपकी प्रिंटर में जो कार्ट्रिज लगाई है वो वर्क करती है। ये सैंपल है, इसमें आपको पता चल जाएगा कि कितने कलर आए हैं इसमें और ये कार्ट्रिज सही वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। ये ब्लिंकिंग कर रही है, हमारा पावर बटन ब्लिंकिंग कर रहा है क्योंकि ये प्रिंट आउट देने के बाद ये भी ऑफ हो जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये सैंपल पेज है जो मुझे प्राप्त हुआ है, इससे मुझे ये पता चल रहा है कि मेरे प्रत्येक कलर, सायरन, येलो, सब कलर प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। ठीक है, अब उसके बाद मुझे प्रिंटर की तरफ जाना है, देखते हैं प्रिंटर पे क्या बता रहा है। नहीं रखेंगे तो ये कार्ट्रिज डैमेज हो सकती है। इसमें बस पावर ऑफ करके ही आपको कार्ट्रिज को इंस्टॉल करना है और उसके निप पे आपकी फिंगर टच नहीं होनी चाहिए। ठीक है, और अदरवाइज आपको अगर इसमें कलर रिफिलिंग करनी हो तो मैंने एक वीडियो पहले ऑलरेडी डाल चुका हूँ मैं कि कौन सी इसमें रिफिलिंग की जाती है कलर कार्ट्रिज में, तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा वीडियो का, तो वहाँ से देख ले। और यदि आपको ये कार्ट्रिज ओरिजिनल खरीदनी है तो इसका भी मैं अमेजन लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप देख के खरीद ले। ब्लैक एंड वाइट और रंगीन दोनों का दे दूंगा, ठीक है। Thank you my watching video, subscribe my channel. और मेरा वीडियो पसंद आए तो Like और share जरूर करें।